हेलो welcome दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप। मैं रवि कुमार एक बार फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप बैंक के द्वारा loan लेना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, loan kaise milega, किस तरीके से आप सारे काम करेंगे। दोस्तों जो भी आपके loan से संबंधित डाउट्स होते हैं उन डाउट्स को इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखते रहिए क्योंकि इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो चलिए दोस्तों हम कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं जो आप लोग भेजते रहते हैं comment बॉक्स में। जैसे पहला क्वेश्चन है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए loan लेने के लिए। दोस्तों अगर हम डॉक्यूमेंट की बात करें तो दोस्तों कंपलसरी डॉक्यूमेंट आपका होता है तीन साल का आईटीआर। दोस्तों अगर आपका तीन साल का आईटीआर है आपके पास तो दोस्तों बैंक्स आपको ईजिली loan दे देते हैं और जो भी बैंक की फॉर्मेलिटीज़ होती हैं तो वो बैंक अपनी तरफ से करवाती हैं। और दोस्तों अगर आपका साथ ही साथ अगर सिविल स्कोर काफ़ी अच्छा होता है तो और आसानी से बैंक्स आपको क्या loan वगैरह प्रोवाइड कर देते हैं। अब दोस्तों इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, वो है आपका इंटरेस्ट रेट कितना लगता है। तो दोस्तों अगर नॉर्मली हम आपसे बात करें तो दोस्तों आठ से दस परसेंट का इंटरेस्ट रेट लगता है। दोस्तों यदि आप पर्सनल loan लेते हैं दोस्तों पर्सनल loan पर आपका फोर्टीन परसेंट लगता है, लेकिन अगर दोस्तों आप किसी और पर्पज से लेते हैं तो दोस्तों आठ से दस परसेंट आपका loan का इंटरेस्ट लगता है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, वो है आपका किसको loan नहीं मिलता है। दोस्तों अगर आपने आईटीआर वगैरह कभी फाइल नहीं किया है तो दोस्तों आपको loan वगैरह नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों ये कोई कंपलसरी नहीं है कि आपको loan नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप एक सैलरीड पर्सन हैं और आपकी जॉब वगैरह है और आपकी सैलरी आता है और उस केस में आप जीरो आईटीआर के अंडर आते हैं और आप उस समय क्या है loan वगैरह लेना चाहते हैं दोस्तों उस समय आपको loan मिल जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं कि सिविल स्कोर कैसे अच्छा होगा। अगर दोस्तों हम आपसे सिविल स्कोर की बात करें दोस्तों अगर मान लीजिए आपने अपना मोबाइल किस्त पे लिया और दोस्तों अगर आप टाइम टू टाइम उसकी ईएमआई पे करते जाते हैं तो दोस्तों आपका जो सिविल स्कोर है वो अच्छा हो जाता है। और अगर आपने मान लीजिए एक महीने पे किया फिर दूसरे महीने लेट हो गया तो दोस्तों जो आपका सिविल स्कोर है वो बिगड़ने लगेगा। तो मतलब ये सिविल स्कोर आप अपना चेक कर सकते हैं, बस ये ध्यान रखिए जो भी इंस्टॉलमेंट्स हैं उनको सही समय पे आप चुकाएं तो ठीक है। अब इसका दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, वो है आपका किस बैंक से लें। तो दोस्तों आप किसी भी bank se loan ले सकते हैं। आप कोशिश ये करिए कि आप सरकारी bank se loan लें। दोस्तों आपको क्या करना है कि अलग-अलग तरह की सरकारी बैंक में जाना है। दोस्तों आप वहाँ पता करना है कि इंटरेस्ट रेट क्या है। जैसे मान लीजिए दोस्तों आप एसबीआई में गए, बैंक ऑफ बड़ौदा में गए, तो दोस्तों आप पहले चेक करिए कि एसबीआई में इंटरेस्ट रेट क्या है, बैंक ऑफ बड़ौदा में क्या है। और दोस्तों इसके अलावा आप प्राइवेट बैंक्स में भी जा सकते हैं। प्राइवेट बैंक में पता करिए कि loan का इंटरेस्ट रेट क्या पड़ेगा। और दोस्तों जहाँ पर इंटरेस्ट रेट कम पड़े वहाँ से आप loan ले लो, जिससे कि आपको क्या है जो loan का जो अमाउंट होता है वो कम पे करना पड़े।
और दोस्तों अगर आप कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं दोस्तों, नीचे comment बॉक्स है, comment बॉक्स में अपने प्रश्न को डाल दीजिए, हम बहुत ही जल्द कोशिश करेंगे उसके रिस्पॉन्स करने की। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा एक Facebook Page है Aaiye Gyan Badaye Online Learning Videos. दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या फिर आप डायरेक्टली फेसबुक पर भी सर्च कर सकते हैं। तो Facebook Page को आप जरूर लाइक करके रखिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे अपडेट्स लाते रहते हैं और साथ ही साथ वीडियोज़ भी फेसबुक पर लाते रहते हैं। और दोस्तों अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं, जिससे कि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो लाएं सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।